नमस्कार, मेरे पहरे देश्वासियों, मैं आज एक बार फिर कोरोना वैस्विक महामारी पर बात करने के लिए आपके बीच आया हूँ. 22 मार्च को जनता करिफ्यू का जो संकल्प हमने लिया था, एक राष्ट के नाते, उसकी सिध्धी के लिए हर भारतवासी ने पूरी संवेदन सिल्ता के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ अपना योगदान दिया. बच्चे, बुजूर, छोटे, बड़े, गरी, मद्यम, हर वर्क के लोग, हर कोई परिक्षा की इस घड़ी में साथ आया. जनता करिफ्यू को हर भारतवासी ने सफल बनाया. एक दिन के जनता करिफ्यू से भारत ने दिखा दिया कि जब देश पर संकट आता है, जब मानवता पर संकट आता है, तो किस प्रकारते हम सभी भारतिया मिल करके एक जुड़ होकर उसका मुकाबला करते हैं. आप सभी जनता करिफ्यू के लिए, उसकी सफलता के लिए प्रसंसा के पात रहे हैं. साथियों, आप कॉरोना बैस्विक महामारी उस पर पूरी दुनिया की स्थिती को समाचारों के माध्यम से सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं. आप ये भी देख रहे हैं कि दुनिया के समर्थ से समर्थ देशों को भी कैसे इस महामारी ने बिल्कुल बेबस कर दिया है. ऐसा नहीं हैं कि ये देश प्रयास नहीं कर रहे हैं या उनके पास संसाधनों की कमी है. लेकिन कोरोना वाइरस इतनी तेजी से फैल रहा है कि तमाम तैयारियां और प्रयासों के बावजूद इन देशों में चनवती बढ़ती ही जा रही है. इन सभी तेशों के दो महिनों के अध्यान से जो निश्कर से निकल रहा है और एक्सपर्स भी यही कह रहे हैं किस वैश्विक महमारी कोरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोशल डिस्टंसिंग. सोशल डिस्टंसिंग यानि एक दूसरे से दूर रहना, अपने घरों में ही बंद रहना, कोरोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। कोरोना को फैलने से रोकना है, तो उसके संक्रमन की जो साइकिल है, उस साइकिल को तोड़ना ही होगा। कुछ लोग इस गलत फैमी में है कि सोशल डिस्टंसिंग केवल मरीज के लिए, बिमार लोगों के लिए आवशक है। ये सोचना सही नहीं, सोशल डिस्टंसिंग हर नागरिक के लिए है, हर परिवार के लिए है, परिवार के हर सदस्य के लिए है, प्रधान मंत्री के लिए भी है। कुछ लोगों की लापरवाही, कुछ लोगों की गलत सोच, आपको, आपके बच्चों को, आपके माता-पिता को, आपके परिवार को, आपके दोस्तों को, और आगे चल करके पुरे देश को, बहुत बड़ी मुश्किल में जोंग देंगी अगर ऐसी लापरवाही जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है और यह कीमत कितनी चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपून लिलने करने जा रहा है आज राद आज राद बारा बजे से पूरे देश में ध्यान से सुनिये पूरे देश में आज राद बारा बजे से संपूर्ण देश में संपूर्ण लोगडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राद बारा बजे से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को हर केंद्र सासित प्रदेश को हर जिले हर गाव हर कस्पे हर गली मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है यह एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से ज़रा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाप मिननायक लड़ाई के लिए यह कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित तौर पर इन लोकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी बारत सरकार की देश की हर राचे सरकार की हर स्थानीय निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विकता है और इसलिए मेरी आप से प्रारतना है और मैं हाद जोड़ के प्रारतना करता हूं कि आप इस समय देश में जहां भी है वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सब्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी तब मैंने आप से कहा था कि मैं आप से कुछ सब्ता मांगने के लिए आया हूं आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्पून है हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइकिल तोडने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर ये 21 दिन नहीं समले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा अगर ये 21 दिन नहीं समले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे और मैं ये बात एक प्रधान मंत्री के तोर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये 21 दिनों के लिए भूल जाएगे गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे साथियों आज के फैसले ने देश व्यापी लॉकडाउन ने आपके घर के दरवाजे पर एक लक्षमन रेखा खींच दी है आपको ये याद रखना है कि घर से बाहर पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम आपका सिर्फ एक कदम कोरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है आपको ये याद रखना है कि कई बार कोरोना से संक्रमित व्यक्ति शुरुवात में बिलकुल स्वस्थ लगता है वो संक्रमित है इसका पता ही नहीं चलता और इसलिए एहतियात बरतिये अपने घरों में रहिए वैसे जो लोग घर में हैं वो सोचल मीडिया पर नए नए तरीकों से बहुत इनोवेटिव तरीके से इस बात को बता रहे हैं एक बैनर जो मुझे भी पसंद आया मैं आपको भी यह बहुत कम शब्दों में संदेश दिखाना चाहता हूं कोरोना यानि कोई रोड पर ना निकलने कोई रोड पर ना निकलने साथियों एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि आज अगर किसी व्यक्ति में कोरोना वाइरस पहुंता है तो उसके सरीर में इसके लक्षन दिखने में कई कई दिन लग जाते हैं इस दौरान वो जाने अंजाने हर उस व्यक्ति को संकर्मित कर देता है जो उसके संपर्क में आता है वर्ल हेल्थ और्गनाइजेशन की रिपोर्ट बताती है कि इस महामारी से संकर्मित एक व्यक्ति सुनिए एक व्यक्ति सिर्व हपते दस दिन में कि सेंकडों लोगों तक इस बेमारी को पहुंचा सकता है यानि यह आँग की तरह तेजी से फैलता है वर्ल हेल्थ और्गनाइजेशन का ही एक और आंकड़ा बहुत महत्वपूर्ण है साथ्यों दुनिया में कोरोना वाइरस से संकर्मित व्यक्तियों के संख्या को पहले एक लाग तक पहुंचने में 67 दिन लग गए थे यानि एक लाग तक पहुंचने में 67 दिन उसके बाद सिर्फ 11 दिन में सिर्फ 11 दिन में ही एक लाग नए लोग संकर्मित हो गए यानि दो लाग हो गए सोचिए पहले एक लाग लोग संकर्मित होने में 67 दिन लगे और फिर इसे 2 लाग लोगों तक पहुंचने में सिर्फ 11 दिन लगे ये और भी बयावा है कि 2 लाग संकर्मित लोगों से तीन लाख लोगों तक ये बिमारी पहुँचने में सिरफ चार दिन लगे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कोरोना वाइरस कितनी तेजी से फैलता है और जब ये फैलना शुरू करता है तो इसे रोकना बहुत मुश्किल होता है सात्यों यही बज़े हैं कि चीन, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, इटली, इरान जैसे अनेक देशों में जब कोरोना वाइरस ने फैलना शुरू किया तो हालात बे काबू होगे हैं और ये भी याद रखिए इटली हो या अमेरिका, इन देशों की स्वास्त सेवा, उनके हस्पिटल, उनके यहाँ आदूनिक समसाधन, पूरी दुनिया में बहत्रीन है, उनकी व्यवस्ताएं बहत्रीन मानी जाती है, बावजुद इसके ये देश कोरोना का प्रभाव कम नहीं कर पाए, सवाल ये कि इस स्थिती में उमीद की किरान कहा है, उपाय क्या है, विकल्प क्या है, साथियों, कोरोना से निपटने के लिए उमीद की किरान, उन देशों से मिले अनुभव है, जो कोरोना को कुछ हद तक नियंत्रित कर पाए, हप्तों तक इन देशों के नागरीक गरों से बार नहीं निकले, इन देशों के नागरीकों ने सत प्रतिशत, हंड्रेट परसंट, सरकारी निर्देशों का पानन किया, और इसलिए, ये कुछ देश अब इस महामारी से बाहार आने की और बढ़ रहे हैं, हमें भी ये मान कर चलना चाहिए, कि हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ यही एक मार्ग है, एशह पंता हा, हमें गर से बाहर नहीं निकलना है, चाहे जो हो जाएं, गर में ही रहना है, सोच्छल डिस्टंसिंग, प्रदान मर्द्री से लेकर के गाउं के छोटे से नागरिक तब सब के लिए, कौरोना से तभी बचा जा सकता है, जब घर की लक्ष्म रेखा न लांगी जाए, हमें इस महामारी के वाइरस का संक्रमन रोकना है, इसके फैलने की चेन को तोड़ना है, साथियों, भारत आज उस स्टेज पर हैं, जहां हमारे आज के एक्षन तै करेंगे, कि इस बड़ी आपदा के प्रभाव को हम कितना कम कर सकते हैं, ये समय हमारे संकल्प को बार-बार मजबूत करने का है, ये समय कदम कदम पर संयम बरत्ने का है, आपको याद रखना है, जान है, तो जहान है, साथियों, ये धैरिय और अनुशासन की घड़ी है, जब तक देश में लॉकडाउन की स्थिती है, हमें अपना संकल्प निभाना है, अपना बचन निभाना है, मेरी आप से हाथ जोड़ करके प्रार्तना है, कि घरों में रहते हुए, आप उन लोगों के बारे में सोचिए, उनके लिए मंगल काम ना करिए, जो अपना कर्तब्य निभाने के लिए, खुद को खत्रे में डाल कर काम कर रहे हैं। उन डॉक्टर्स, उन नर्सेज, पैरामेडिकल स्टाफ, पैतोलोजिस, उनके बारे में सोचिए, जो इस महामारी से एक-एक जीवन को बचाने के लिए, दिन रात अस्पताल में काम कर रहे हैं। अस्पताल प्रसाशन के लोग, एम्बिलन्स चलाने वाले ड्राइवर, बॉर्ड बॉइश, उन सभाई करमचारियों के बारे में सोचिए, जो इन कठीन परिस्तितियों में दूसरों की सेवा कर रहे हैं। आप उन लोगों के लिए प्रार्षना करिए, जो आपकी सुसाइटी, आपके महलों, आपकी सडकों, सारवजनिक स्थानों को सैनिटाइज करने के काम में जुटे हैं। जिसमें और जिसके कारण इस वाइरस का नामों निशान न रहे, आपको सही जानकारी देने के लिए 24 गंटे काम कर रहे मेडिया के लोगों के बारे में भी सोचिए, जो संक्रमन का खत्रा उठाकर सडकों पर अस्पतालों में हैं। आप अपने आसपास के पुलीस कर्मियों के बारे में सोचिए, जो अपने घर, परिवार की चिंता किये बिना आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए, दिन रात ड्यूटी कर रहे हैं। और कई बार कुछ लोगों के गुस्ता खेके भी शिकार हो जाते हैं, गुस्सा भी जेल रहे हैं। साथियों, कौरोनं, बैश्विक महामारी से बनी स्थितियों के बीच, केंद्र और देश भर की राजसरकारें तेजी से काम कर रही हैं। रोज मरा की जिन्दगी में लोगों को असुविदा ना हो, इसके लिए निरंतर कोशिश कर रही हैं। सभी आवशक बस्तुओं के सप्लाइब बनी रहें, इसके लिए सभी उपाय किये गए हैं। और आगे भी किये जाएंगे। निश्चित तोर पर संकर की ये घड़ी, गरीबों के लिए भी बहुत मुश्किल वक्त लेकर आई हैं। केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के साथ, समाथ के अन्य संगठन, सिविल सुसाइटी के लोग गरीबों को मुस्रिबत कम हो, इसके लिए निरंतर जुटे हुए हैं। गरीबों की मदद के लिए अनेकों लोग साथ आ रहा है। साथियों, जीवन जीने के लिए जो जरूरी है उसके लिए सारे प्रयासों के साथ ही जीवन बचाने के लिए जीवन बचाने के लिए जो जरूरी है उसे सरवोच्च प्रात्विक्ता देनी ही पड़ेगी। इस वैश्विक महामारी से मकामला करने के लिए देश की स्वास्त सुविधाओं को तैयार करने का काम केंद्र सरकार लगातार कर रही है। अब करोना के मरीजों के इलाज के लिए देश के हेल्थ इंफास्रक्टर को और मजबूत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने आज 15,000 करोर रुप्य का प्रावधान किया है। इससे कोरोना से जूड़ी टेस्टिंग फैसलिटीज, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विप्मेंट्स, आइसोलेशन बेट्स, आइसी यू बेट्स, बेंटिलेटर्स और अन्य जरूरी साधनों के संख्या तेजी से बढ़ाई जाएगी। साथ ही मेडिकल और पेरामेडिकल मेन पावर के ट्रेनिंग का काम भी किया जाएगा। मैंने राज्य सरकारों से अनुरोद किया है कि इस समय सभी राज्यों की पहली प्रात्विक्ता सिर्फ और सिर्फ स्वास्त सेवाएं ही होनी चाहिए। हेल्थ केर ही प्रात्विक्ता होनी चाहिए। मुझे संतोस है कि देश का प्राइवेट सेक्टर भी पूरी तरह से कंदे से कंधा मिलाकर संकट और संक्रमन की इस गड़ी में देश वास्यों के साब खड़ा है। प्राइवेट लेप्स प्राइवेट अस्पताल सभी इस चुनोती पूर्ण दौर में सरकार के साथ काम करने के लिए आगे आ रहे हैं। लेकिन साथियों ये भी ध्यान रखिए कि ऐसे समय में जाने अंजाने कई बार अफ़ाएं भी बहुत जोर पकरती हैं। और अफ़ाएं के ट्राविल करने की ताकत भी बहुत होती है। मेरा आपसे आग्रह है कि किसी भी तरह की अफ़ा और अद्न विश्वास से बचें। आपके द्वारा केंद्र सरकार, राज सरकार और मेडिकल फेटेनिटी द्वारा दिये गए निर्देश और सुझाओं का पालन करना बहुत जरूरी है। मेरी आपसे प्रार्थना है कि इस बिमारी के लक्षणों के दवरान बीना डॉक्टरों की सला के कोई भी दमा न ले, किसी भी तरह का खिलवार आपके जीवन को और खत्रे में डाल सकता है। साथियों, मुझे विश्वास है हर भारतिय संकट की इस गड़ी में सरकार के स्थानिय प्रसासन के निर्दाशों का पालन करेगा। 21 दिन का लॉकडाउन लंबा समय हैं लेकिन आपके जीवन की रक्षा के लिए, आपके परिवार की रक्षा के लिए उतना ही महत्वपुन है, हमारे पास यही एक महत्वपुन रास्ता है। मुझे विश्वास हैं हर हिंदुस्तानी इस संकट का न सिर्फ सफलता से मुकाबला करेगा, बलकि इस मुश्किल घड़ी से विजय होकर निकलेगा। आप अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, और आत्मविश्वास के साथ कानून नियमों का पालन करते हुए, पूरी तया संयम बरते हुए, विजय का संकल्प करके हम सब इन बंधनों को स्विकार करें। आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद।